सोच ऐसी हो कि सबको अपना समझें। हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, यहूदी, सिख, ये सब बाद में हैं। सबसे पहले हम इंसान हैं जी, इंसान। बाद में हम हिंदू, मुस्लिम और ईसाई हैं। इंसान चाहे किसी भी मुल्क का हो, किसी भी फेथ का हो, किसी भी ज़ात बिरादरी का हो, किसी भी religion का हो, देखने में आप जैसा हो या आपसे मुख्तलिफ हो जी, सबसे पहले वो इंसान है और एहतराम इंसानियत ही सबसे बड़ा मज़हब है। और खुदा को कौन लोग पसंद हैं? वही लोग पसंद हैं जो सब इंसानों को अपना समझते हैं, जो सब इंसानों से प्यार करते हैं। इस पूरी दुनिया में अरबों इंसान हैं, सब इंसान एक जैसे हैं, सब अपने हैं, कोई पराया नहीं है। सबसे प्यार करें, सबको एहतराम दें, सबकी रिस्पेक्ट करें। यही तमाम मज़ाहिब का अल्टीमेट गोल है, यही मकसद है तमाम मज़ाहिब का। तमाम मज़ाहिब का पूरे पूरे का पूरा एसेंस एहतराम आदमियत पे खड़ा है, एहतराम इंसानियत पे खड़ा है। सारे मज़ाहिब यही कह रहे हैं कि हम सब इंसान हैं, हम सब इंसान हैं, हम सब एक हैं, हम सब इंसानों में देखने वाला एक है, वो एक जो हमारी शहरग के भी करीब है, वो एक जो हमारे दिल का भी दिल है, वो एक जो इस सारी यूनिवर्स में एक है, सारे जहान में एक है। कोई अगर Ajmal Shabbir है तो कोई शेर सिंह है, तो कोई विल्सन है, तो कोई धोनी है, तो कोई तेंदुलकर है, तो कोई वसीम अकरम है। ये सारे क्या हैं जी? ये नाम है, नाम। नामों की बेसिस पर हमें एक दूसरे से नफरत बंद करनी होगी। बहुत हो चुका है, इंसानियत ने बहुत दुख देख लिए जी, इंसानियत ने बहुत तकलीफ उठा ली है जी। अब इंसानों जाग जाओ, उठो, समझो और एक दूसरे का एहतराम करो, एक दूसरे से प्यार करो। इंसान चाहे भारत की किसी गली में रहता हो या पाकिस्तान के किसी गांव में रहता हो या न्यूयॉर्क के किसी पोश इलाके में रहता हो या अफ्रीका के किसी जंगल में रहता हो, हम सब एक हैं, हम सब का सच एक है, हम सब की रूह एक है। सारे अपने हैं, कोई पराया नहीं है। सब अच्छे इंसान हैं, सब खूबसूरत लोग हैं, सब दिलकश लोग हैं। जो मज़हब और खुदा के नाम पर लड़ रहा है, खुदारा वो मज़हब के एसेंस को समझे। हर मज़हब का एसेंस किस चीज़ पे खड़ा है? मोहब्बत पे। और अगर आप खुदा या मज़हब के नाम पे लड़ रहे हो तो अभी तक आप अपने मज़हब को ही समझ नहीं पाए। और ये कितनी तकलीफ देह बात है। वो इंसान जो खुद को जानता है वो कभी भी किसी दूसरे इंसान से नफरत कर ही नहीं सकता। इसलिए नफरत से जान छुड़वाइए, खुद को समझिए। ज़ात बिरादरी, religion, फेथ, बिलीफ के नाम पे लड़ना बंद कर दीजिए। आपके इस बिहेवियर से खुदा आपसे खुश नहीं होंगे, नाराज होंगे। आप खुदा की नाराजगी मोल ले रहे हो, आप खुदा को खुश नहीं कर रहे हो एक दूसरे से नफरत करके। अगर आप रंग नस्ल की बुनियाद पर इंसानों में तफरीक पैदा कर रहे हो और नफरत को हवा दे रहे हो तो समझ जाओ आप अभी तक अपने आप को आपने जाना ही नहीं है, आप खुद के सच को जानते ही नहीं हैं, आप अपने सच से वाकिफ ही नहीं हैं, अपने religion को गहराई से समझते नहीं हो अभी आप। इंसान तो ऐसा होता है, अपना नुकसान कर लेता है लेकिन अपने भाई का नुकसान नहीं करता, चाहे वो भाई मुस्लिम हो, हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, यहूदी हो, सिख हो, कोई भी हो, दूसरे इंसान का बुरा नहीं करता। अच्छे इंसान कौन है? अच्छे इंसान वो हैं जो खुद चोट खा लेंगे लेकिन दूसरे इंसानों को बचा लेंगे। ये होती है अच्छे इंसान की निशानी। Thank you so much and love you all.